आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
नमस्कार दोस्तों, दिया गया प्रश्न है डी-ब्रॉग्ली तरंगदैर्घ्य lambda के संगत वन बाय रूट टू के मध्य ग्राफ खींचिए, जहाँ दो कणों ए तथा बी का त्वरित विभव है, ठीक है, जिसमें से आवेश समान दिए गए हैं और द्रव्यमान m1 और m2 है, जिसमें हमें बताया गया है कि m1 कैसा है, m2 से बड़ा है। तो हमसे पूछा है कि इनमें से कम द्रव्यमान किसका है और कम है, मतलब ए और बी का जो द्रव्यमान है वो m2 रहेगा या M, m1 रहेगा, मतलब क्योंकि हमें बताया नहीं है, हमारे पास बताया हमने m1 is greater than m2, हमने हमें यह उसने उन्होंने प्रश्न में बताया है और उन्होंने हमसे पूछा है कि किस किस जो कौन सा जो हमारे पास में ए या बी में से कौन है जिसका द्रव्यमान अधिक है, मतलब सॉरी कम है और क्यू है। तो हमें पता है जो lambda बराबरी से क्या होता है, वन अपॉन में सॉरी एच अपॉन में under root two M Q V के बराबर होता है, ठीक है। तो इस सूत्र से अगर हम लोग देखें एच कांस्टेंट हो जाएगा, टू कांस्टेंट है, क्यू भी कांस्टेंट है, तो हम लोग लिख सकते हैं इसको lambda बराबरी से एच अपॉन में सॉरी इसको हम लोग लिख सकते हैं lambda is proportional to one by under root M V, जहाँ पे क्या बोला है कि ए और बी का जो त्वरित विभव है क्या है, वी है, तो ये हो जाएगा वी। तो lambda और जो त्वरित विभव है उनके बीच में जो संगत जो ग्राफ बनेगा, अर्थात वन अपॉन में रूट वी के लिए जो ग्राफ बनेगा वह कैसा बनेगा, रैखिक बनेगा, क्योंकि यह भी दोनों के लिए एक जैसा ही है। तो lambda का जो ग्राफ बनेगा, मतलब ग्राफ की जो ढाल रहेगी वह ढाल किस कैसी रहेगी, वन के बटे में रूट एम रहेगी, ठीक है दोस्तों, यह हमें पता है। तो जब हम इन दोनों के बीच में अगर हम लोग ग्राफ प्लॉट करेंगे तो क्या हो जाएगा, जैसे हमें पता है m1 is greater than m2, तो जिसका जिसका भी जो <clears throat> m1 मान ले कि ए का ए का जो मास है अगर वो हम लोग M M one M one तथा एम टू के लिए मान ले, तो जैसे m one is greater than m two है, तो क्या हो जाएगा, अगर हम लोग ग्राफ बनाएं इसके लिए तो वह ग्राफ क्या हो जाएगा, वो ग्राफ कुछ इस तरीके से हो जाएगा, ठीक है, जिसका जो ढाल है, तो अगर अगर हम इनके बीच में lambda और वन बाय रूट वी के बीच में अगर हम लोग स्लोप खींचे तो क्या हो जाएगा दोस्तों, यह ए के लिए हो जाएगा और यह बी के लिए हो जाएगा, अर्थात इनकी जो ढाल है वह कितनी जाएगी, वन अपॉन में एम वन हो जाएगी और ये इसकी जो ढाल है वन अपॉन में रूट एम टू जाएगी। चूंकि जो एम टू का मान है वह कैसा है, M two is less than M one, तो इससे क्या हो जाएगा, हमें यह पता चलता है जिसकी जो ढाल है, ढाल किसकी, जो बी की ढाल है वह कैसी है, कम है, ढाल इस बी की जो ढाल है वह कैसी कम है, ढाल ए से कम है। तो हमें पता है कि ढाल जो ए है वो क्या हो जाएगी, वन अपॉन में अंडर रूट एम वन है और ये कितनी है हमारी अंडर रूट में वन बाय एम टू है। तो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा under root M one is less than under root M two. अर्थात हम लोग कह सकते हैं कि जो ढाल ए है उसकी उसकी जो स्लोप है, उसका जो मास है वह कितना है, वो द्रव्यमान कम है। किसका मतलब जो ए है, मतलब जो कण ए है उसका द्रव्यमान कैसा है, उसका द्रव्यमान कम है, वो भी कितने से, एम टू से कम है। तो हम लोग कह सकते हैं जो सबसे कम द्रव्यमान है वह किसका है, हमें एम टू का पता है। और क्यों है, क्योंकि इसकी जो ढाल है वह कितनी है, वो जो ए की जो ढाल है वह सबसे अधिक है, ठीक है। क्योंकि ए की जो ढाल है अधिक है तो द्रव्यमान एम टू कैसा हो जाएगा, छोटा हो जाएगा, कम हो जाएगा, ठीक है। तो यही हमारे प्रश्न का उत्तर था दोस्तों, धन्यवाद।
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।